पूरा दिन हो गया, कब से वेट कर रही हूँ लेकिन अभी तक नहीं आए। ऑफिस में भी फोन करके देख लिया, पता नहीं कहाँ गायब हो गया। आज तो आने दो, मैं खबर लेती हूँ उनके अच्छे तरीके। आ गए जनाब? तुम्हारे ऑफिस में फोन किया था, वहां पे भी नहीं पहुंचे, पूरा दिन गायब थे। कहाँ गए थे?
अरे मैं वो
वो वो क्या, तुमसे ही पूछ रही हूँ। और ये पुराने कपड़ों की पोटली कहाँ से उठा लाए?
अरे वो मैं माँ को लेने गांव चला गया था।
क्या तुम अपनी माँ को लेने गांव गए थे? तुम्हें शर्म नहीं आई? तुम्हारे भाइयों के यहाँ उन्हें क्या तकलीफ थी?
अरे इन्हें मेरे भाइयों के पास नहीं छोड़ा जा सकता, तुम समझ क्यों नहीं रही हो?
यहाँ क्या कुबेर का खजाना रखा है जो तुम अपनी माँ को ले आए? तुम्हारे सात हजार रुपए महीने की तनख्वाह में मैं बच्चों की पढ़ाई का खर्चा, घर का खर्चा कैसे चलाती हूँ, ये सिर्फ मैं ही जानती हूँ।
कान खोल के ध्यान से सुन ले, अब ये हमारे साथ ही रहेंगी।
तुम अभी और इसी वक्त अपनी माँ को गांव छोड़ के आओ, वरना मैं ये घर छोड़ के जा रही हूँ, समझे? और तू बुढ़िया, तुझे जरा भी शर्म नहीं आई? आगे बसा बसाया घर उजाड़ने। और थोपड़े से जरा ये पल्ला तो हटा। माँ तुम?
हाँ तुम्हारी माँ, तुम्हारे भाई और भाभी ने इनको घर से निकाल दिया है। वो तो अच्छा हुआ कि मैं इनको गांव से ले आया, अब ये हमारे पास ही रहेंगी।
आप भी बड़े वो हो जी, आपने पहले क्यों नहीं बताया कि मेरी माँ है?
माँ माँ होती है, मेरी माँ तो बुढ़िया और तुम्हारी माँ माँ। अपनी सोच को बदलो।
सॉरी जी। मेरा आप सभी महिला दर्शकों से यही अनुरोध है कि अपनी बहुओं को बेटी समझे और बहुएं भी अपनी सास को माँ के समान दर्जा दें।